Hello everyone, good morning and this is Doctor Vipan Goyal. So आज के लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे हमारे 11 अगस्त के Current Affairs. तो देखेंगे आज Current Affairs में क्या टॉपिक, क्या क्वेश्चन रहते हैं हमारे स्क्रीन के ऊपर। आगे बढ़ने से आपको पहले बता दूं कि आपको इस लेक्चर की पीडीएफ जो है Dr Vipan Goyal के टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे ज्वाइन करते हैं और प्लस डेली मैं यहाँ पे कुछ ना कुछ शेयर करता हूँ अपने टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर एंड डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर मुझसे जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ। And one more thing is कि आप मेरा जीएस कोर्स परचेज कर सकते हैं। जीएस कोर्स जो है हमारा थियरी कोर्स है, इसके अंदर हमने सारे थियरी लेक्चर डिस्कस किए हैं और जनरल अवेयरनेस का जो टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है इसके अंदर हम एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं और इसके अंदर हम डेली दो वीडियोज ऐड कर रहे हैं। एंड प्लस जो है इसके अंदर जो टॉपिक, जो हमारे चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज हम एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं। इन दोनों कोर्सेज को परचेज करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, Study IQ ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी और जीएस कोर्स में आपको वीआईपी फाइव हंड्रेड कूपन कोड और इसके अंदर जो है इंडिया फाइव कूपन कोड लगाना पड़ेगा और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। इंडिया फाइव लगाओगे तो एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा जो ऑलरेडी है उस पे, उस पे भी, ठीक है, जो आपको ऑलरेडी मिल रहा है उसके ऊपर भी आपको डिस्काउंट मिलेगा अगर आप इंडिया फाइव लगाओगे तो। ये ग्या-, 17 अगस्त तक जो है वैलिड है। तो परचेज कैसे करेंगे, Study IQ ऐप आप जैसे ही डाउनलोड करेंगे प्ले स्टोर से या फिर नीचे आपका लिंक मिल जाएगा, होम पेज नज़र पे आएगा, होम पेज में आपको बेस्ट सेलिंग कोर्स नजर आएगा, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन है, यहाँ पे दबाएंगे तो तीसरा चौथा कोर्स आपको नजर आएगा हमारा जीएस कोर्स और लास्ट में नजर आएगा जनरल अवेयरनेस का टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। और अगेन इंडिया फाइव लगाओगे तो एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा, सत्रह अगस्त तक ये वैलिड है। तो देखिए जी, अच्छा एक चीज़ और आपको अनाउंस करनी थी मैंने कल, इसलिए मैंने लिख दी यहाँ पे ताकि मैं भूल ना जाऊँ पढ़ाते पढ़ाते। अ, कल जो होगा हमारे, अ, चार बजे जो हमारी डेली क्लास रहती है उसके अंदर ना मैं, अ, पहले आपको याद होगा कि मैंने बेस्ट थाउजेंड की सीरीज़ चलाई हुई थी, तो काफ़ी बच्चों के मैसेज आ रहे थे सर थाउजेंड सीरीज़ के क्वेश्चन, तो इसी क्लास के अंदर मैं बेस्ट थाउजेंड सीरीज़ के ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, मिनिमम ट्वेंटी तो होंगे ही होंगे, ठीक है। एमसीक्यू अगस्त मंथ जैसे हमारे चलते हैं वैसे ही चलेंगे और daily current affairs जैसे चलते हैं वैसे ही चलेंगे। तो मतलब हमारी ये क्लास अप्रॉक्सीमेटली थर्टी टू फोर्टी मिनट की क्लास होया करेगी और इसके अंदर जो है हम सारे क्वेश्चन ऐसे ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो बेस्ट थाउजेंड मैं अलग से नहीं लेके आने वाला क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं अलग से क्लास बनाऊं। अ, तो मतलब सीरीज़ को मैंने लेके आया था तो ऑब्वियसली बात है मुझे कंप्लीट करवाना है, मुझे याद था कंप्लीट करवाना है, तो डेली हम इसमें ऐसे डिस्कस करेंगे, आप पढ़ते रहिए, ठीक है। चलिए जी आज पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Which sports organisation has started the voluntary disclosure scheme for players? किस खेल संगठन ने खिलाड़ियों के स्वैच्छिक प्रकटीकरण योजना डिस्क्लोजर स्कीम शुरू करी है? ये शुरू करी है आपके बीसीसीआई ने, board of control for cricket in India. C D option क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। एक्चुअली क्या होता था कि कोई भी पर्सन जो है अपनी एज गलत लिख के जो है, जो है भर्ती हो जाता था, प्लेयर एज ए प्लेयर खेल लेता था। और अब जो है इनकम टैक्स वगैरह सब चीज़ों को देखते करते हुए ये डिस्क्लोजर स्कीम जो है लॉन्च करी गई है बीसीसीआई द्वारा, ताकि आप जो है अपनी जो एज है वो प्रॉपर तरीके से आप सही बताइए वहाँ पे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। अब बीसीसीआई जो अगर मैं बात करता हूँ बीसीसीआई की, तो बीसीसीआई के जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं सौरव गांगुली जी, ये तो सबको पता होगा, मैं बहुत बार डिस्कस करता हूँ। मुंबई इसके हेडक्वार्टर हैं। ICC international cricket, international cricket council, इनके सीईओ कौन है? मनु सानी, मनु सानी जी। और इनके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? दुबई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर, यूएई के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। और आईसीसी के इंटरिम चेयरपर्सन कौन है? इमरान ख्वाजा, इमरान ख्वाजा, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। ये मैंने ऑलरेडी आपको बहुत बार मैं रिपीट कर रहा हूँ ये चीज़ें, क्योंकि हर रोज़ कुछ ना कुछ न्यूज़ रहती है तो मैं रिपीट करता हूँ, तो आपको याद हो जाना चाहिए अब तो। आंसर इज डी ऑप्शन। चलिए जी आगे, which architecture style will be followed in the building Ayodhya Ram temple. Ayodhya building कैसे बनेगी इस तरीके से। And this, what is this, this is called Nagara style, ये है नगरा स्टाइल, ठीक है। इस तरीके से आपका जो है शिखर होता है और ऐसे आपके प्रॉपर तरीके से पिक्चर बनती है, ये नगरा स्टाइल होता है। और साउथ के जितने भी आपके टेम्पल्स होते हैं वो द्रविड़न स्टाइल होते हैं। तो अयोध्या जो है वो नॉर्थ इंडिया के अंदर है, तो Nagara style. Answer is B option, Nagara style. और एक चीज़ आपको बता दूं, अयोध्या जो है वो किस नदी के किनारे पे है? सरयू, सरयू रिवर के किनारे पे है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आंसर इसमें क्या बनेगा? B option, B option is the correct one. Which state has launch Shaheed Mahendra Karma Tendupatta Sangrahak Samajik Suraksha Yojana? किस राज्य ने शहीद महेंद्र कर्मा तेंदुपत्ता संग्राहक सामाजिक सुरक्षा योजना शुरू करी है? तो ये शुरू करी है किसने? छत्तीसगढ़ ने। जो तेंदू, जो तेंदू लीव्स कलेक्टर होते हैं, जो खरीदने मतलब कलेक्ट करते हैं, 12 लाख फैमिलीज़ हैं, तो उनको कवर किया है ट्राइबल और फॉरेस्ट ड्वेलर्स को, इसके अंदर जो है इन्होंने इनके लिए स्कीम चलाई है। तो इनमें जो है उनको जो है ऑब्वियसली बात है उनको अच्छा जो है पैसा मिलेगा और ऑब्वियसली बात है फैमिलीज़ को इंक्लूड करना बहुत ज़रूरी है। उनकी स्कीम्स इसीलिए चलती हैं कि अगर हम particular section of the society को बेनिफिट पहुंचा सकें। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? छत्तीसगढ़। अब छत्तीसगढ़ की अगर मैं बात करता हूं तो छत्तीसगढ़ के सीएम कौन है? भूपेश पटेल, भूपेश बघेल जी हैं। और अनुसुईया, अनुसुईया, अनुसुईया उइके ये कौन है? गवर्नर हैं। और छत्तीसगढ़ की कैपिटल क्या है? रायपुर, रायपुर, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? A option is the correct one. Which among the following has received a regulatory approval to set up the country's third power exchange platform from the SERC? SERC क्या है? What is this SERC? SERC is the central, uh, central uh, central electricity regulatory commission, central electricity regulatory commission है ये CERC। और ये किसको मिला है जी रेगुलेटरी अप्रूवल? किसको? PTC इंडिया लिमिटेड को। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option is the correct answer. PTC India के अलावा जो है इनके साथ कौन थे? BSE इन्वेस्टमेंट यानी कि Bombay stock exchange investment and ICICI bank, ICICI ICICI bank, ठीक है, इन दोनों को रेगुलेटरी अप्रूवल मिला है थर्ड पावर एक्सचेंज प्लेटफॉर्म में। और ये किसने दिया है? अगेन सर्क ने, central central electricity regulatory commission ने दिया है। अब बात करते हैं अगर हमारे एनर्जी मिनिस्टर यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी के मिनिस्टर पूछा जाए तो वो कौन है? आर के सिंह है, आर के सिंह हैं। और पीटीसी इंडिया के अगर मैं पूछूं कि आपके चेयरपर्सन एमडी कौन है तो वो कौन है? दीपक अमिताभ, दीपक अमिताभ इनके चेयरपर्सन एमडी हैं, ठीक है। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की अगर मैं बात करता हूं तो headquarter is in the Mumbai again. And Bombay stock exchange के चेयरपर्सन कौन है? विक्रमजीत सेन। मैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात कर रहा हूं, विक्रमजीत सेन। आईसीआईसीआई बैंक की अगर बात करें तो इनके सीईओ कौन है? संदीप बख्शी। संदीप बख्शी जो हैं इनके सीईओ हैं और हेडक्वार्टर इज अगेन मुंबई हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, PTC India. Ajay Tyagi, Ajay Tyagi जो है इनको 18 साल के लिए एक्सटेंशन मिल गया है as a chairman of which organisation. 18 साल का कार्यकाल बढ़ा दिया गया है तो वो है सेबी का। Answer is C option. अच्छा, एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ, काफ़ी बच्चे ना जो मेरे को ये बोलते हैं कि सर आप ना जो Current Affairs है वो पुराने लेके आते हो, जो फोर ऑप्शन वाले क्वेश्चन होते हैं ना हमारे, वो हमेशा पुराने होते हैं। अगर आप देखेंगे, अगर आप मेरा पूरा लेक्चर सुनते हैं ना, तो उसके अंदर एंड में जाके मैं जो daily current affair डिस्कस करता हूँ वो ही क्वेश्चन आगे आपको अगले दिन मिलते हैं, ताकि आपका जो दिमाग ना दो बार चले। क्योंकि मैं कल तो पढ़ा ही दिया, जैसे सपोज करो आज के Current Affairs में जो पढ़ाऊंगा वो तो पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा, इसके साथ साथ आपको क्या होगा कि जो पुराने के Current Affairs हैं मतलब वो आपको रिवाइज हो जाएंगे। इस तरीके से मैं पढ़ाता हूं, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी है पढ़ना ना पढ़ना। अजय त्यागी जो हैं ये चेयरमैन हैं सेबी के, और सेबी कब बना था? 1988 के अंदर, लेकिन स्टैट्यूटरी पावर, कानूनी शक्तियां 1992 में इनको मिली थी। और हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? मुंबई के अंदर हैं। और सेबी क्या करता है? Security exchange board of India, जो स्टॉक एक्सचेंज को रेगुलेट करता है। स्टॉक एक्सचेंज मतलब सेकेंडरी मार्केट, मतलब कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करने वाला, पूंजीवाद मार्केट को रेगुलेट करने वाला सेबी है। Answer is C option. Which state has launched the country's only ICMR approved mobile RTR PCR lab which is capable of conducting 9000 tests per month? किस राज्य ने देश का एकमात्र ICMR अनुमोदित mobile RT PCR lab launch किया है जो प्रति माह 9000 परीक्षण करने में सक्षम है? तो ये किस स्टेट ने लॉन्च किया है? ये कर्नाटक ने लॉन्च किया है। सी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। और कर्नाटक में IISc, that is Indian Institute of Science, Indian Institute of Science Bengaluru ने जो है डेवलप किया है MITR, that is mobile infection testing report, mobile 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 infection testing report. और इसके साथ जो है RT-PCR जो है लैब आपकी जो है टेस्ट करने के लिए बोली गई है। और इसके अलावा कोविड नाइन्टीन तो टेस्ट करेगा ही करेगा, कोविड नाइन्टीन के अलावा ये बहुत सारे टेस्ट और भी करेंगे, जैसे HCV हो गया, TB का हो गया, H1N1 का हो गया, HIV हो गया, तो ये सारे टेस्ट कैपेबल हो जाएंगे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? C option is the correct answer, Karnataka is the correct one. India ने जो है Indian India UN development partnership fund जो है प्रोवाइड किया है, तो ये भारत संयुक्त राष्ट्र विकास साझेदारी निधि के अंदर कितना पैसा इन्होंने दिया है? तो ये दिया है पंद्रह पॉइंट छियालीस मिलियन डॉलर, पंद्रह पॉइंट छियालीस million dollar. Answer is B option is the correct answer. अब अगर मैं बात करूं की यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? न्यूयॉर्क के अंदर हैं। और अगेन यूएनडीपी जो होता है एचडीआई इंडेक्स भी देता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जिसके अंदर हम तीन चीज़ों को कैलकुलेट करते हैं। एक है एजुकेशन, एक है आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और एक है आपका हेल्थ। इन चीज़ों को कैलकुलेट करके एचडीआई इंडेक्स तैयार किया जाता है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं हमारा एचडीआई इंडेक्स में नंबर कितना है, हमारा नंबर कितना है। आंसर इसमें बी ऑप्शन 15.46। कौन सी डेट को जो है इंडिया ने 370 नंबर आर्टिकल जो है खत्म किया था, जाने कि जम्मू एंड कश्मीर को जो स्पेशल स्टेटस था वो खत्म किया था। ये लास्ट ईयर किया था, दैट इज आर्टिकल 370। तो ये कब किया गया था? 5 अगस्त 2019 को। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन, 5 अगस्त 2019 को। ये है आर्टिकल 370 खत्म किया गया था इसके अंदर। ग्रीन एग प्रोजेक्ट, एग मतलब agriculture, green agriculture project which is funded by the global environmental facility has been launched in which state recently? Global Environment Facility GEF द्वारा वित्त पोषित ग्रीन एग्रीकल्चर परियोजना को हाल ही में किस राज्य ने लागू किया है? तो ये लागू किसने किया है? मिजोरम ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, मिजोरम। अब बात एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि ये जो है ये ट्रांसफॉर्मेशन लेके आने के लिए, इंडियन एग्रीकल्चर का ट्रांसफॉर्मेशन लेके आने के लिए, और ताकि जो है कंट्री की जो फूड सिक्योरिटी है, फार्मर्स की इनकम है बढ़ सके, ये लॉन्च किया गया कहाँ पे? मिजोरम के अंदर लॉन्च किया गया। और एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ कि जो हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं उनका नाम पूछा जा सकता है आपको, नरेंद्र सिंह तोमर, नरेंद्र सिंह तोमर, ठीक है। और वन मोर क्वेश्चन इज कि जो मिजोरम है, मिजोरम की कैपिटल क्या है? आइजवाल, आइजवाल। और मिजोरम में डैम्पा नेशनल पार्क है, डैम्पा नेशनल पार्क है। और अगेंस्ट जो सीएम है इनके कौन है? Zoramthanga, Zoramthanga is the CM of the Mizoram. And इनके जो गवर्नर हैं उनका नाम है P S Sreedharan Pillai, P S Sreedharan Pillai, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, पी एस श्रीधरन पिल्लाई। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? C option, Mizoram is the correct answer. Dubai based Indian origin author Avani Doshi is among the thirteenth thirteenth author long listed for the prestigious 2020 Booker Prize for which for her which novel? Dubai स्थित भारतीय मूल की लेखिका अवनी दोषी को किसने uh, उनके किस उपन्यास के लिए प्रतिष्ठित 2020 बुकर uh, जो पुरस्कार की सूची में 13 अन्य लेखकों के साथ शामिल किया गया है? तो ये किन को शामिल किया गया है? दैट इज़ बर्न्ट शुगर, उनकी मैगजीन, उनकी जो है अवनी दोषी को उनकी बुक्स के लिए, दैट इज़ नॉवल के लिए बर्न्ट शुगर। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। अब Avani Doshi burnt sugar, option is A is the correct one. तो ये थे Current Affairs, जो daily current affairs के क्वेश्चन। अब हमारे Current Affairs चलेंगे यहाँ पे, ठीक है, Current Affairs यहाँ पे चलेंगे हमारे। सो देखते हैं क्या इंटरनेशनल डे जो है अभी वर्ल्ड इंडिजीनियस पीपल जो मनाया गया था 9 अगस्त को मनाया गया था और इसका थीम क्या था, world indigenous peoples COVID nineteen and indigenous peoples resilience. कहने का मतलब क्या है कि ये जो है हमने विश्व के स्वदेशी लोग, कोविड नाइन्टीन और स्वदेशी लोगों का लचीलापन, तो ये इनमें बताया है। स्वदेशी दिवस जो है मनाया गया है, स्वदेशी लोगों का दिवस मनाया है 9 अगस्त को। आंसर इसमें 9 अगस्त, वर्ल्ड इंडिजिनियस पीपल। दूसरा देखिए जी क्या कहता है, the national film development corporation NFDC, इन्होंने एक ऑनलाइन पेट्रोटिक फिल्म फेस्टिवल जो है लॉन्च किया है। ये अगस्त सात से जो है अगस्त 21 तक ये ऑर्गेनाइज किया जाएगा। और ये जो प्रोग्राम लॉन्च किया गया ये एक इंडिपेंडेंस डे, इंडिपेंडेंस डे की सेलिब्रेशन के साथ जो है इसको साथ हम अटैच करेंगे आज़ादी दिवस के साथ। और ऑब्वियसली बात है कौन सी मिनिस्ट्री इसमें आएगी, IB, that is information and broadcasting, जिनके मिनिस्टर कौन है, प्रकाश जावड़ेकर जी हैं। और इसके अंदर जो है हम इंडियन हिस्ट्री के बारे में बताएंगे, हमारे फ्रीडम फाइटर्स का स्ट्रगल क्या है, किस तरीके से उन्होंने काम किया और आज के प्रेजेंट टाइम में हम उस चीज़ को जो है किस तरीके से जो है अडॉप्ट करते हैं और हमारा जो आजकल का फ्रीडम फाइटर का, फ्रीडम फाइटिंग का जो सीन है वो वर्ल्ड लेवल तक हम कैसे पहुंचाते हैं, तो इसके अंदर ये प्रोग्राम में किया जाएगा। एनएफडीसी की अगर मैं बात करूं, नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की, इसके जो हेडक्वार्टर हैं that is in the Mumbai and इनके जो की पर्सन यानी कि चेयरपर्सन हैं अनुपमा चोपड़ा, अनुपमा चोपड़ा जी हैं, अनुपमा चोपड़ा, ध्यान रखना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अभी जो है 2300 kilometre submarine optical fibre cable launch करी है। ये कहां तक जाएगी ऑप्टिकल फाइबर केबल? चेन्नई से लेके अंडमान निकोबार आइलैंड तक। और इसमें सात सात आइलैंड जो है इसके अंदर जो है कनेक्ट होंगे 2300 किलोमीटर के साथ। वो कौन कौन से होंगे? देखिए अंडमान निकोबार तो होगा, लेकिन other than the Port Blair, Port Blair क्या है, कैपिटल सिटी है अंडमान निकोबार की। इसके अलावा जो है स्वराज द्वीप, little Andaman, Car Nicobar, Kamorta, Great Nicobar, Long Island and Rangat. तो ये जो है सात आपके आइलैंड भी इसके साथ जो है कनेक्ट किए जाएंगे। This is super important question. और इसका जो प्रोजेक्ट है वैसे तो तेईस सौ तेईस तेईस किलोमीटर है, ध्यान रखना तेईस सौ तेईस किलोमीटर है एग्जैक्ट तो। और इसमें कॉस्ट जो है बारह सौ चौबीस करोड़ रुपए की लगने वाली है। और ये एक्चुअली ये प्रोग्राम हमने मतलब ये जो ऑप्टिकल फाइबर हम लॉन्च कर रहे हैं ताकि वहाँ पे ईज़ ऑफ लिविंग यानी कि आपका लिविंग स्टैंडर्ड जो है ठीक हो जाए वहाँ पे, कहाँ पे, अंडमान निकोबार में, और टूरिज्म की जो है प्रमोशन वहाँ पे देखने को आपको मिले। और इससे इन डिजिटल सर्विसेज से हम जो है टेली एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हैं, टेली हेल्थ प्रोवाइड कर सकते हैं, ई गवर्नेंस की चीज़ें प्रोवाइड कर सकते हैं, टूरिज्म जो है वर्ल्ड लेवल का हम बढ़ा सकते हैं। अगर ये सारी चीज़ें अटैच हैं ऑब्वियसली बात है बहुत लेवल के ऊपर हमारी चीज़ें हो जाएंगी। क्लियर? तो ये है प्रधानमंत्री ने ऑप्टिकल फाइबर लॉन्च किया है। नेक्स्ट है हमारा Bloomberg billionaire index. Bloomberg billionaire index के अकॉर्डिंग जो है मुकेश अंबानी हमारे वर्ल्ड के चौथे पर्सन बने हैं और ये रिलायंस इंडस्ट्री के मालिक हैं, चेयरपर्सन हैं, fourth wealthiest person in the world. और एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि अभी जो है चार नंबर हैं तो लेकिन पहले तीन कौन हैं? पहले हैं जेफ बेजोस जो अमेजॉन के, And Bill Gates Microsoft, Bill Gates and Facebook के माइक, मार्क जुकरबर्ग। एंड चौथे नंबर पे हैं जी हमारे आ, मुकेश अंबानी जी, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब ब्लूमबर्ग की अगर मैं बात करता हूँ ब्लूमबर्ग की, तो ब्लूमबर्ग जो है इनके सीईओ कौन है? That is Michael Bloomberg, Michael Bloomberg, ठीक है। और अगेन ब्लूमबर्ग बिलियनियर का जो फाउंडेशन कहाँ पे रखा गया था? यूएस आपके न्यूयॉर्क के अंदर, यूएस न्यूयॉर्क के अंदर, very important. Fourth fourth number Mukesh Ambani. PNB housing finance, PNB Punjab national bank housing finance के जो है सीईओ अपॉइंट किए गए हैं, एमडी एंड सीईओ कौन है? उनका नाम हरदयाल प्रसाद है, हरदयाल प्रसाद को अपॉइंट किया गया है। और पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस के headquarter is in the New Delhi, ध्यान रखना न्यू दिल्ली। दिल्ली एयरपोर्ट ने लॉन्च किया है पोर्टल एयर सुविधा, ताकि इंडिया बाउंड इंटरनेशनल पैसेंजर, कहने का मतलब क्या है कि जो भी पर्सन आ रहा है वो आप इस पोर्टल के थ्रू वो अपनी हिस्ट्री भर सकता है, ताकि लोगों के साथ कम कॉन्टैक्ट हो, फिजिकल कॉपीज़ आपकी सेल्फ डिक्लेरेशन की हो ना पाए। अगर आपने क्वारंटाइन रखा है तो भी आप बता दो, अगर उसमें एग्जाम्पशन है, कोई भी चीज़ अगर है तो आप यहाँ पे बता सकते हैं। कॉन्टैक्टलेस चीज़ को, चीज़ों के लिए एयर सुविधा पोर्टल लॉन्च किया गया है, ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट है। दिल्ली एयरपोर्ट ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, अभी हाल ही में नंदी येला का जो है देहांत हो गया। ये पार्लियामेंटेरियन थे, कहाँ से? तेलंगाना से। कौन सी पार्टी से लिंक करते थे? कांग्रेस पार्टी से। नंदी येला का अभी देहांत हुआ है हाल ही में। International biofuel day, biofuel day मतलब आपका जो भी बायोफ्यूल होता है उसका ऑब्जर्व करते हैं दिन, ताकि हम जो है नॉन फॉसिल फ्यूल की जो चीज़ों को पहचानें, उनकी महत्वता को जानें। और एक कब मनाया जाता है? अगस्त 10 को मनाया जाता है इंटरनेशनल बायोफ्यूल डे। और इसका थीम क्या था? बायोफ्यूल टुवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। हमने आत्मनिर्भर भारत बनाने की बात करी है तो नॉन फॉसिल फ्यूल्स को हमें ज़्यादा यूज़ करना पड़ेगा, जैसे सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, इन चीज़ों को ज़्यादा यूज़ करना पड़ेगा। अगस्त दस तक, अगस्त 10 को ये दिन मनाया जाता है। तो ऑब्वियसली बात है, जब हम बायोफ्यूल डे मना रहे हैं तो हमारी मिनिस्ट्री कौन सी होगी? Ministry of ministry of petroleum and gas, ministry of petroleum and natural gas के मिनिस्टर होंगे। तो इसके मिनिस्टर कौन हैं? धर्मेंद्र प्रधान, धर्मेंद्र प्रधान जी हैं। और ये दिवस हमने 2015 से मनाना स्टार्ट किया था, 2015 से, ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, इंडियन रेलवे ने अभी हाल ही में अगस्त 10 से 15 तक जो है ऑब्जर्व किया, क्लीननेस वीक ऑब्जर्व किया। और इंडियन रेलवे के जो अगेन आपके मिनिस्टर हैं that is Piyush Goyal ji. Cleanliness week, Piyush Goyal, cleanliness week मनाया हमने, 10 से 15 अगस्त तक मनाएंगे। गुजरात ने हाल ही में जो है अपनी इंडस्ट्रियल पॉलिसी 2020 की लॉन्च करी है, जिसके अकॉर्डिंग 40,000 करोड़ रुपए वो सब्सिडीज प्रोवाइड करेगा। किसको? इंडस्ट्रीज को प्रोवाइड करेगा आने वाले 5 सालों के अंदर। और इस तरीके से क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करने की बातें और इंडस्ट्रीज पीपल को जो है बेनिफिट पहुंचाने के लिए बात करी गई है। तो गुजरात ने इंडस्ट्रियल पॉलिसी 2020 लॉन्च करी है। अब बात करते हैं गुजरात की, तो गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर है। और इनके सीएम कौन है? विजय रूपानी जी हैं। और गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत हैं।
और यहाँ पे बहुत सारे नेशनल पार्क है, जैसे वंसदा नेशनल पार्क है, black buck wild life sanctuary है, नेशनल पार्क है, गिर नेशनल पार्क है जहाँ जो आपका एशियाटिक लायंस के लिए फेमस है, और gulf of Kutch national park है। This is important one, clear. तो दीज आर द पॉइंट्स जो आपको याद रखने हैं। तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर question. And one more question is there. कल मैंने आपको एक चीज़ करवाई थी कुशीनगर एयरपोर्ट। तो कुशीनगर जो है शायद मैंने जो है बिहार के अंदर बोल दिया था, वो यूपी में है, करेक्ट कर लेना उसको, ठीक है। बाकी इस लेक्चर की पीडीएफ आपको जो है यहाँ पे सोशल मीडिया जो हमारा टेलीग्राम का ग्रुप है Dr Vipan Goyal, यहाँ से मिल जाएगी। और बाकी आप मुझे सोशल मीडिया के ऊपर जुड़ सकते हैं। और प्लस दो पेड कोर्सेज आते हैं मेरे, टेन थाउजेंड एमसीक्यू का कोर्स और एक आता है जीएस कोर्स। जीएस कोर्स के अंदर हमारे सारे थियरी टॉपिक्स हैं और जनरल अवेयरनेस के अंदर हमारे एमसीक्यू टॉपिक हैं। और आप परचेज करेंगे कोर्सेज को डिस्काउंट लेने के लिए, जो एडिशनल डिस्काउंट लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इंडिया फाइव कूपन कोड यूज़ करना पड़ेगा और ये सत्रह अगस्त तक जो है ये वैलिड है। तो आप परचेज कैसे करेंगे, Study IQ ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे आपने Study IQ ऐप डाउनलोड करी, होम पेज पे नजर आएगा आपको बेस्ट सेलिंग कोर्स और इसमें व्यू ऑल का बटन दबाएंगे, तीसरा चौथा कोर्स जो है आपका जीएस कोर्स नजर आएगा और लास्ट में जाके आपको जनरल अवेयरनेस का कोर्स नजर आएगा। तो एडिशनल डिस्काउंट लेने के लिए आपको इंडिया फाइव यूज करना पड़ेगा, सत्रह अगस्त तक ये वैलिड है। So thank you so much guys, all the very best. कल again best thousand daily current affair and questions discuss करेंगे। Good luck and all the best.